डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 21 अप्रैल 2022 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है और आपकी सुविधा के लिए ये राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। दैनिक राशिफल चंद्र राशि पर आधारित होता है और हर राशि के साथ उपाय भी बताया जाता है। राशिफल पर हम चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक संक्षिप्त नज़र डाल लेते हैं दिन के पंचांग पर। 21 अप्रैल 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी पंचमी, नक्षत्र रहेगा मूल, योग रहेगा पारिघ, करण रहेगा तैतला और वार रहेगा गुरुवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता 5:51 AM पर उदय होंगे और अस्त होंगे 6:51 PM पर। चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा मूल, और सूर्य देवता मेष राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा अश्विनी। अश्विनी के तीसरे चरण में प्रवेश कर जाएंगे। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करेंगे। ब्रह्म मुहूर्त 4:23 AM से 5:07 AM तक, अभिजीत मुहूर्त 11:55 AM से 12:47 PM तक और अमृतकाल 3:57 PM से 5:25 PM तक। कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात करेंगे। राहु काल 1:58 PM से 3:36 PM और गुलिक काल 9:06 PM से 10:43 AM तक। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आज आपको घर से निकलना है तो हरि ओम केवल इस दिव्य मंत्र का 27 बार जाप करके ही आपको घर से निकलना है। तो ये था पंचांग। चलेंगे अब राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन मिला जुला सा दिख रहा है। थोड़ा गुस्सा आज ज़्यादा रहेगा, वैसे भी थोड़ा गुस्सा ज़्यादा होता ही है मेष राशि के जातकों में और वैसा ही आज दिन दिख रहा है। थोड़ा सा गुस्सा, थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा रहेगी। सुबह सुबह भ्रम की स्थिति रहेगी, कन्फ्यूजन रहेगी, चीज़ों को लेकर बहुत अनक्लैरिटी रहेगी, जो आपकी फ्रस्ट्रेशन में थोड़ा और बढ़ोतरी करने वाली है। थोड़ा धैर्य दिखाएंगे तो आज का दिन अच्छा निकल जाएगा, वरना चीज़ें मुश्किल ही होती जाएंगी। तो धैर्य दिखाने का दिन है। धैर्य के साथ साथ संयम और संयम के साथ साथ स्थिरता दिखाने का दिन है। आज ज़्यादा कुछ नहीं भी करेंगे तो भी अच्छा रहेगा।
क्योंकि मुझे दिख रहा है कि आज जो भी काम करेंगे उसमें कुछ ना कुछ उलझने ही पैदा होंगी। हर काम आपको एक बर्डन की तरह लगने लगेगा और उस काम को ढंग से नहीं कर पाएंगे, उस काम को बिगाड़ेंगे ही। और ये जो फ्रस्ट्रेशन है ये आपके हर चीज़ पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालने वाली है। तो आज का दिन जितना सिंपल रख सकते हैं, जितना सीमा में रख सकते हैं, जितना संयमित रख सकते हैं, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, बहुत सारे विचार चल रहे हैं इस वक्त आपके मस्तिष्क में अपनी जॉब को लेकर। जॉब चेंज कर लूँ, आगे पढ़ाई कर लूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ, तो ये सारी चीज़ें आज भी परेशान करेंगी। मैं आपसे यही कहूँगा कि जैसा शुरू में कहा कि आज स्थिरता दिखाने का दिन है, धैर्य दिखाने का दिन है, वही चीज़ मैं आपको कार्यक्षेत्र में भी रिकमेंड करूँगा। कुछ भी जल्दबाजी में नहीं करना, चीज़ों को सिंपल रखिएगा, वरना कुछ गड़बड़ हो सकती है कार्यक्षेत्र में। बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे अच्छा ही दिख रहा है सब कुछ। आज एक पूर्णता का भाव रहेगा आपके बिजनेस में, कुछ कार्य पूरे हो सकते हैं जो अधूरे रह रहे थे। अच्छा दिन है बिजनेस की बात करें तो। लव लाइफ पे चलते हैं। ऐसा लग रहा है कि आपका रिलेशनशिप ग्रो नहीं हो रहा, एक जगह पे आके स्टैग्नेट हो गया है और वहीं पे प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। एक रिलेशनशिप हर चीज़ की तरह होता है जो ग्रो होता है। हमारी जैसे उम्र ग्रो होती है उसी तरह से हमारे रिलेशनशिप हर व्यक्ति के साथ ग्रो होते हैं। तो जब प्यार की बात करते हैं तो भी रिलेशनशिप में एक मैच्योरिटी आनी चाहिए। और ऐसा लग रहा है कि आपके लिए रिलेशनशिप एक जगह पे आके रुक गया है, तो थोड़ा सा मैच्योरिटी लाने की कोशिश कीजिए, अपने रिलेशनशिप को ग्रो करने की कोशिश कीजिए और उस पर आज से आपको काम करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अति उत्साह नहीं दिखाना आज, स्पेशली यदि आप दोनों की एनर्जीज मैच नहीं कर रही तो आपको थोड़ा संयम दिखाना है, वरना कुछ गड़बड़ हो सकती है। स्टूडेंट्स थोड़े लेज़ी रहेंगे आज, पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं लगेगा, जो कभी-कभी होता है, कोई बड़ी बात भी नहीं है, तो उसके कारण एक नेगेटिव इम्पैक्ट स्टडीज़ पर पड़ सकता है। सेहत की बात करें तो आपको लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से 10वां स्थान अत्यंत बली है। यदि बिजनेस करते हैं और नई पार्टनरशिप की तलाश कर रहे हैं तो आज कुछ पॉजिटिव हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी का ध्यान करते हुए विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है और विष्णु जी को 3 तिल के दिए अर्पण करने हैं। शुभ अंक है आपका 3, शुभ कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है 65%। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। दिन तो अच्छा है, कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। लाभ के योग हैं, इच्छा प्राप्ति, इच्छा पूर्ति के योग हैं नवांशा में। अपनी बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे, इंटेलिजेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा आज। इन्वेस्टमेंट के लिए भी आज का दिन अच्छा है। आ, साथ ही में कहीं पे कुछ इन्वेस्ट किया हुआ था ऑलरेडी तो उसके संबंध में भी कुछ अच्छा आज आपको सुनने को मिल सकता है, लेकिन थोड़ा डिस्ट्रैक्टेड रहेंगे।
बुद्धिमत्ता अच्छी रहेगी, इंटेलिजेंस लेवल अच्छा रहेगा, लेकिन अपने माइंड को किसी एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मन में इतना कुछ चल रहा है और आज भी चलेगा कि किसी एक चीज़ पर फोकस करना आपके लिए आज थोड़ा मुश्किल रहेगा। थोड़ा अपने आप से डिसकंटेंट भी रहेंगे, मतलब कि बार बार ये मन में आएगा कि मैं इससे बहुत बेहतर कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, अभी मैं जिस लेवल पे हूँ यहाँ पे डिज़र्व नहीं करता, इससे बहुत ऊपर मुझे होना चाहिए। तो ये भावना थोड़ी सी आज आपको परेशान कर सकती है। आ, मैं यही कहूँगा कि जो चीज़ें कंट्रोल में नहीं ला सकते, कंट्रोल में नहीं कर सकते, उस पर आज ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि उस पर फोकस करके भी कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन ठीक है, लेकिन फालतू की राय, फालतू की राय मशवरा ये देने से आज बचें बचें अपने कार्य क्षेत्र में, क्योंकि आज ऐसा हो सकता है कि आपकी बातें लोगों को चुभें, भले ही आप सच बोल रहे हों और सच थोड़ा ज़्यादा चुभता है लोगों को, लेकिन जब हम काम करते हैं कहीं पर, जब हम सोशल लाइफ में जाते हैं, तो हमें थोड़ी डिप्लोमेसी दिखानी पड़ती है और दिखानी चाहिए भी। वैसा ही दिन आज का रहेगा, थोड़े अपने शब्दों पर नियंत्रण रखें, किसी को राय मत दें, अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करें तो यदि पार्टनरशिप में काम करते हैं और पार्टनरशिप में प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आज का दिन है मीटिंग करने का। कुछ भी करके अपने सारे पार्टनर्स को साथ में लेके आइए, बैठिए, वर्चुअल मीटिंग कीजिए, कुछ ना कुछ करके जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है उसको सॉल्व कर लीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज का दिन अच्छा दिख रहा है, हारमोनी रहेगी आप दोनों के बीच में, कंपेटेबिलिटी अच्छी रहेगी और कुछ बातें यदि एक दूसरे की समझ नहीं पा रहे थे पिछले कुछ दिनों से तो उस चीज़ में आज बहुत हद तक सुधार हो सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो एक ही चीज़ कहूँगा, ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा। ऐसा लग रहा है कि पिछले कुछ दिनों से आ, हर चीज़ को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, ये चीज़ आज थोड़ी नकारात्मक आपके लिए हो सकती है। स्टूडेंट्स की ऊर्जा बहुत रहेगी, लेकिन यदि उस ऊर्जा को आ, संचालित नहीं कर पाए तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। सेहत के हिसाब से बॉडी में हीट थोड़ी रह सकती है ज़्यादा, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो भाग्य का साथ अचानक से कहीं पर प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि विष्णु जी का, विष्णु जी के नरसिंह अवतार का ध्यान करते हुए आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, शुभ कलर है आपका गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि की तरफ। दिन मिला जुला सा आपके लिए दिख रहा है। आपसे मैं यही कहूँगा कि अगर बहुत ही ज़्यादा काम कर रहे हैं, ओवरवर्क हो गया है, तो थोड़ा रिलैक्स करने का दिन है, वरना स्ट्रेसफुल जाएगा आज का दिन बहुत। भले ही आपको पूरे दिन का रेस्ट ना मिले, थोड़ी देर का रेस्ट कर लीजिएगा। यदि तनाव महसूस कर रहे हैं शारीरिक या मानसिक, फिजिकल या मेंटल, तो रेस्ट ज़रूर लीजिएगा, वरना <clears throat> ना केवल आज का दिन, आने वाले दिन भी कुछ आपके लिए इम्बैलेंस्ड हो सकते हैं।
अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश कीजिएगा, उनके साथ बातचीत कीजिएगा, उनके साथ कम्युनिकेशन इंप्रूव करने की कोशिश कीजिएगा। भाग्य का साथ तो आज कहीं कहीं पे प्राप्त हो सकता है, आ, लेकिन आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा आपको अपने विचारों में सकारात्मकता लानी पड़ेगी। ऐसा दिख रहा है कि कहीं कहीं पर प्लानिंग तो करते हैं लेकिन फिर थोड़ी देर बाद ही आपको लगता है कि नहीं ये चीज़ नहीं हो पाएगी। तो थोड़ा सकारात्मकता लाएंगे अपने प्लानिंग में, अपने माइंडसेट में, तो आपके लिए न केवल आज बल्कि आने वाले दिनों में भी कुछ अच्छा हो सकता है। कुछ नयापन आपको लाना पड़ेगा अपने थॉट प्रोसेस में, अपनी लाइफ में, क्योंकि ऐसा दिख रहा है चीज़ें आके कहीं पे रुक गई हैं, थम गई हैं। अब उनको आगे लेके जाने के लिए कुछ नयापन आपको लाना पड़ेगा। दिन के मध्य भाग के बाद जितना कम बोलेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि यदि थोड़ा ज़्यादा बोलना शुरू कर दिया उसके बाद तो आपके लिए थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा लेज़ी फील करेंगे आप शाम के समय या दिन के मध्य भाग के बाद। तो जैसा मैंने बताया कि हो सकता है बहुत सारा काम आपको करना पड़ रहा हो, तो हो सकता है उसी का एक रिज़ल्ट हो कि आपकी बॉडी, आपकी माइंड कुछ ज़्यादा करने के लिए तैयार ना हो। तो थोड़ा रेस्ट का दिन है आज, थोड़ा रेस्ट ज़रूर लीजिएगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं अपने वर्क को थोड़ा ऑर्गेनाइज करने की कोशिश कीजिए। ऐसा दिख रहा है कि सिर्फ काम तो कर रहे हैं काम करने के नाम पर, पर एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है आपके काम में, एक ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं है आपका काम। मतलब कि आ, क्या कब करना है, काम देरी से हो रहा है, प्लानिंग नहीं है, और ये पिछले तीन चार दिनों से ज़्यादा हो रहा है। तो अपने वर्क को, अपने वर्क प्लेस को जितना आज ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करें तो आज का दिन अच्छा है, कुछ चेंजेस ज़रूर आएंगे, परिस्थितियों में कुछ पॉजिटिव चेंजेस आ सकते हैं। जैसा मैंने कहा पॉजिटिव चेंजेस होंगे तो आपके लिए अच्छा ही होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में है, दिन ठीक ठाक है, थोड़ी वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। ज़रूरी नहीं कि हर बात का जवाब एक कटाक्ष के रूप में ही दिया जाए, व्यंग्यात्मक रूप में ही दिया जाए, क्योंकि ऐसा लग रहा है पिछले कुछ दिनों से रिलेशनशिप में आ, हर बात का हर बात का तो नहीं, लेकिन कभी-कभी आप बहुत व्यंग्यात्मक हो जाते हैं। व्यंग, सटायर, इसका प्रयोग बहुत करते हैं। इससे थोड़ा बचने की आज कोशिश कीजिएगा। और वैवाहिक जीवन की बात करें तो आप चाहते हैं कि आपके लाइफ पार्टनर एकदम परफेक्ट हों, हर चीज़ वो परफेक्ट करें, परफेक्ट दिखें, परफेक्ट सबसे बात करें, लेकिन ये चीज़ गलत है। कोई भी परफेक्ट नहीं हो सकता। जो जो आप एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं पिछले तीन चार दिनों से, ये थोड़ी गलत है, क्योंकि इसके कारण आपकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ती जाएंगी। फिर जब चीज़ें आपके हिसाब से नहीं होंगी तो परेशानी होगी आपको। आपके पार्टनर जैसे हैं, आपके लाइफ पार्टनर, आपके पति पत्नी जैसे हैं, उनको वैसे ही एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि थोड़े फ्लेक्सिबल रहिए। आज थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी, थोड़ा एडजस्टमेंट दिखाने का दिन है। सेहत के हिसाब से कफ रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करें तो अष्टम स्थान आपका अत्यंत बली है, तो थोड़ी मानसिक वेदना, मानसिक परेशानी मानसिक तनाव आज आपको झेलने को मिल सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है और विष्णु जी को एक घी का दिया अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका नाइन, शुभ कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज का दिन मिला जुला सा है, थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा जो कि यूजुअली कर्क राशि के जातकों में नहीं रहता, लेकिन आज थोड़ा ज़्यादा रहेगा। फ्रस्ट्रेशन रहेगा, इरिटेशन रहेगा, थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट भरा दिन रहेगा, चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चलेंगी, कुछ पुरानी चीज़ को लेकर रिग्रेट रहेगा लाइफ में, तो ये सब चीज़ें थोड़ी परेशान करने वाली हैं। बहुत सारे आ, सवाल चलेंगे मन में, बहुत सारी बातें चलेंगी मन में, जो थोड़ा सा आपको और फ्रस्ट्रेट करेगा। ऐसा भी लग रहा है मुझे कि आपके इनोसेंस का लोग फ़ायदा उठाते हैं, आपके भोलेपन का। जो कर्क राशि के जातक होते हैं, जैसा मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, ये बहुत अच्छे स्वभाव के, बहुत हेल्पिंग नेचर के होते हैं। एक मातृत्व भाव इनमें होता है, भले ही पुरुष हो या स्त्री, ये लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, करते भी हैं, और उसी नेचर का फ़ायदा उठाया जाता है इनके आसपास के लोगों से। और कभी-कभी ये उस चीज़ को लेकर बहुत इरिटेटेड भी हो जाते हैं, मतलब कि इनको ये लगता है कि हर कोई इनसे फ़ायदा ही क्यों उठाना चाहता है, इनकी इनकी और चीज़ें या इनकी और किसी एस्पेक्ट को क्यों नहीं देखा जाता, बस इनको अपनी मदद के लिए क्यों याद किया जाता है। ये चीज़ें थोड़ी आज आपको फ्रस्ट्रेट करेगी। गवर्नमेंट से कुछ आपके काम अटक रहे थे तो वो आज पूरे हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा मिला जुला सा आज का दिन आपका लग रहा है। थोड़े से फ्रस्ट्रेटेड, थोड़े से डिसअपॉइंटेड रहेंगे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, यहाँ पे भी बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा, कुछ परेशानी रहेगी, मानसिक वेदना तंग वेदना रहेगी आज, मानसिक तौर पर थोड़े परेशान रहेंगे। हो सकता है आपके हिसाब से काम नहीं चल रहा हो, तो ये सब चीज़ें आज आपको कार्यक्षेत्र पे भी परेशान करेंगी। बिजनेस की बात करें तो यहाँ पर चीज़ें डिले होती हुई दिख रही हैं। आपको लग रहा था कि आज कोई काम बन जाएगा आपका, लेकिन वो काम शायद नहीं बन पाएगा, वो थोड़ा आपको और परेशान करेगा। तो पूरा दिन ही थोड़ा परेशानी भरा आज कर्क राशि के जातकों के लिए जाता हुआ दिख रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं। आपसे मैं यही कहूँगा कि अपने रिलेशनशिप को एक रास्ता दिखाइए। ऐसा दिख रहा है कि रिलेशनशिप कहीं पे आके रुक सा गया है, अब दोनों को ही नहीं पता कि आगे क्या करना है, आगे कैसे लेके जाना है। यदि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है तो आज डिस्कशन कीजिए और रिलेशनशिप को आगे कैसे लेके जाना है इस पर विचार कीजिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे दिन ठीक ठाक सा दिख रहा है। जो सपोर्ट शायद आपको चाहिए आज आपको अपने लाइफ पार्टनर से प्राप्त हो जाएगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा अपने ऊपर विश्वास आज आपको दिखाना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक की बात करें तो आपका सातवां स्थान अत्यंत बली है। आज ज़्यादा लोगों से मिलने का आपका दिल नहीं करेगा, थोड़े से कम सोशल रहेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है और विष्णु जी को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है आपका लाइट ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सिक्सटी परसेंट। चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। गुस्सा आज बहुत रहेगा, बहुत ज़्यादा गुस्सा रहेगा और उसके कारण प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। थोड़ा गुस्सा रहता ही है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, क्योंकि अग्नि तत्व की राशि होती है, तो ये चीज़ थोड़ी आपको आज परेशान करने वाली है। भले ही ब्रिलियंट आइडियाज़ आपको आज आ जाए, क्रिएटिविटी हो, लेकिन उस सब पर एक पर्दा डल जाएगा आपके गुस्से के कारण। तो थोड़ा यदि हंसी मजाक इंक्लूड कर लेंगे सुबह से ही, म्यूज़िक थेरेपी का आप सहारा ले सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, कुछ ऐसा कीजिएगा सुबह सुबह जो आपको काम डाउन कर दे, जो आपको शांत कर दे, उससे पूरे दिन पे बहुत सकारात्मक असर पड़ेगा। वरना आपके गुस्से के कारण थोड़ी नेगेटिविटी आज आपके लाइफ में आ सकती है। फालतू की चिंता करना शुरू कर देंगे, जिन चीज़ों का कोई महत्व ही नहीं है उनके बारे में सोचना शुरू कर देंगे। इसीलिए गुस्से से जितना आज दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। साहस तो आपके अंदर रहेगा, लेकिन वो साहस ओवर कॉन्फिडेंस में, थोड़ा बदतमीज़ी में भी किसी के साथ बदल सकता है। जब आप बात करेंगे तो हो सकता है थोड़ा आप रूड हो जाएं। तो थोड़ा सा आज आपको इन सभी चीज़ों पर कंट्रोल करना है, वरना थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आज आपको लोग गलत समझेंगे, आप जो कहेंगे उसका गलत मतलब निकालेंगे, और ये सब मुझे वही दिख रहा है, बार बार घूम के उसी चीज़ पे आऊँगा कि आपके गुस्से के कारण आपके जितने भी पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो सब ओवर शेडो हो जाएंगे। तो गुस्सा आज बिल्कुल भी मत दिखाइएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, दिन अच्छा है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी तरफ से तो सब कुछ सही है, डिटर्मिनेशन है, काम पूरा करते हैं, लेकिन आ, शायद आपका मिसयूज़ हो रहा है कार्यक्षेत्र में। जितना आप डिज़र्व करते हैं उतना आपको नहीं मिल रहा है, और ये आपको भी पता है, और ये चीज़, ये भाव आज आपको तंग करने वाला है। बिजनेस की बात करें तो काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, स्ट्रेस ज़्यादा रहेगा। आ, शायद रिसेंटली जितनी मेहनत कर रहे हैं उतना पैसा नहीं आ रहा, ये चीज़ थोड़ी परेशान करने वाली है। लव लाइफ की बात करें तो आज प्रेजेंट में रहने की कोशिश कीजिएगा, ना ही ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोचना है, ना ही ज़्यादा पास्ट के बारे में। वैवाहिक जीवन की बात करें तो जो मन में बात चल रही थी पिछले कई दिनों से, आज उसको यदि आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ शेयर करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से पुरानी चीज़ों पर, पुरानी बातों पर ज़्यादा गौर मत कीजिएगा, ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, वरना जो कुछ यदि आज इम्पोर्टेंट आपको करना होगा तो उस पर आपका फोकस ढंग का नहीं रह पाएगा। सेहत की बात करें तो हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है।
सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो ये चीज़ों को क्लियर कर रहा है कि गुस्सा आज थोड़ा आपके अंदर ज़्यादा रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी को पंचामृत का भोग लगाना है और साथ ही में आपको ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 21 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका नाइन, शुभ कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 60%। अब चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो राशि की तरफ। दिन बहुत अच्छा है आज का, कहीं ना कहीं से कुछ अच्छी न्यूज़ सुबह सुबह ही आ सकती है, जिससे ना केवल आप खुश होंगे, आपके घर के सदस्य, आपके आसपास के लोग भी खुश होंगे। चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी। कुछ प्रॉब्लम आ रही थी उसमें आपको काफ़ी हद तक सहायता प्राप्त हो सकती है या वो प्रॉब्लम सॉल्व ही हो सकती है। आज काफ़ी आपके अंदर विश्वास रहेगा, काफ़ी उत्साह रहेगा। ये सब बहुत अच्छी चीज़ें लग रही है। कुछ सकारात्मक चेंज भी आता हुआ दिख रहा है। अपनी लाइफ पर एक कंट्रोल रहेगा, आज बैलेंस रहेगा। लेकिन ऐसा लग रहा है कि कहीं से आपको इग्नोरेंस मिल रही है। कुछ लोग हैं जो आप पर ध्यान नहीं दे रहे, जिनका ध्यान आप चाहते हैं। अब ये कहीं पे भी हो सकता है, पर्सनल लाइफ में, सोशल लाइफ में, पब्लिक लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में। ये चीज़ थोड़ा आपको परेशान करेंगी। आप चाहते हैं कि लोग आप पर ध्यान दें, आप चाहते हैं कि ध्यान आप पर केंद्रित हो, आप चाहते हैं किसी की अटेंशन, लेकिन वहाँ से अटेंशन नहीं मिलेगी, वो थोड़ा आपको फ्रस्ट्रेट आज करेगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, दिन ठीक ठाक है, लेकिन आपकी किसी से बहस हो सकती है आज, वो भी विदाउट एनी पर्टिकुलर रीज़न। कभी कभी होता है कि दोनों साइड ही थोड़ी फ्रस्ट्रेशन चल रही है और अचानक से किसी बात पर बुरा लग गया और कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए। वैसा ही आज का दिन दिख रहा है, तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, मैच्योर डिसीजन ले पाएंगे। कुछ कहीं पर अच्छा काम किया था, कहीं पे मेहनत कर रहे थे, उसके आज आपको फल अच्छे मिल सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ऐसा दिख रहा है कि कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे अपने रिलेशनशिप पर पिछले कुछ दिनों से। इसके कई कारण हो सकते हैं। ज़िंदगी में सिर्फ प्यार मोहब्बत ही सब कुछ नहीं होता, वो एक लाइफ का पार्ट होता है। तो कभी-कभी बहुत चीज़ें होती हैं जो टेक ओवर कर लेती हैं। वैसा ही दिख रहा है कि पिछले कुछ दिनों से बाकी चीज़ों ने इतना समय आपका घेरा हुआ है कि प्यार पर, मोहब्बत पर, रिलेशनशिप पर ध्यान ज़्यादा नहीं जा रहा। लेकिन अब थोड़ा सा आपको वापस कमिटमेंट अपना बढ़ाना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है, अच्छा दिन रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए मैं यही कहूँगा कि थोड़ा बातचीत कीजिए अपने को स्टूडेंट से। ऐसा लग रहा है कि आपको पता होना चाहिए कि बाकी स्टूडेंट्स कहाँ पे हैं और आप कहाँ स्टैंड करते हैं, उससे क्लैरिटी आ जाएगी आज। सेहत की बात करें तो सांसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आज बहुत अच्छे आइडियाज़ आएंगे।
आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी का ध्यान करते हुए हरि ओम इस शब्द का 108 बार या इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका छः, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ। आज का दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, चीज़ें आगे बढ़ेंगी, प्रोग्रेस होगी, पॉजिटिव चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। ईगो मत रखिएगा, ईगो आपके लिए आज परेशानी ला सकता है। ईगो यदि आ गया, अहम आ गया तो कई चीज़ों में कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए जो इतना अच्छा दिन दिख रहा है, जहाँ पे भाग्य का साथ मिल रहा है, उस दिन का लाभ नहीं उठा पाएंगे। ज़्यादा किसी पे डिपेंडेंट मत रहिएगा। यदि कोई काम आपका किसी और के कारण अटक रहा है तो अब उनको हटाकर अपने आप उस काम को करने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा। भौतिक सुखों की प्राप्ति हो सकती है आज। थोड़ा हंसी मजाक इंक्लूड करने की कोशिश कीजिए अपनी लाइफ में, अच्छा रहेगा। दिन बहुत अच्छा है, मेंटल पीस रहेगी और लोगों के साथ भी बहुत अच्छी तरह से बातचीत आपकी हो पाएगी। दिन का अंतिम भाग थोड़ा नेगेटिव हो सकता है क्योंकि वहाँ पे अचानक से किसी चीज़ पर गुस्सा आ जाएगा और जैसा रिएक्ट आप नहीं करना चाहते या नहीं करना चाहिए आपको, वैसा रिएक्ट किसी चीज़ पर कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन है, स्पेशली यदि कॉरपोरेट सेक्टर में है तो आज का दिन बहुत अच्छा जाता हुआ आपके लिए दिख रहा है। बिजनेस की बात करें तो थोड़ी और पॉसिबिलिटीज़ ढूंढने का दिन है, और संभावनाएं तलाशें और कुछ नया कर सकते हैं अपने बिजनेस पे या बिजनेस से रिलेटेड, तो उस पर आज थोड़ा फोकस करेंगे तो आपको कुछ अच्छे आइडियाज़ आ सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं। देखिए, हर रिलेशनशिप अलग अलग होता है, हर रिलेशनशिप यूनिक होता है। अब अपने रिलेशनशिप को आप किसी और से यदि कंपेयर करेंगे तो सही नहीं होगा, क्योंकि उनका रिलेशनशिप का बेसिस क्या है, आपके रिलेशनशिप का बेसिस क्या है, किसी को नहीं पता। सब वो सिर्फ आप दोनों को ही पता होगा। तो किसी से कंपेयर मत कीजिएगा, स्पेशली सोशल मीडिया को देखकर तो बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि सोशल मीडिया पे क्या चलता है ज़रूरी नहीं कि रियल लाइफ में भी वो सच हो। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा ऑर्गेनाइज होने की ज़रूरत है, चीज़ों को एक स्ट्रक्चर में लाइए। ऐसा दिख रहा है पिछले कुछ दिनों से आप दोनों के बीच में बहुत कुछ अनऑर्गेनाइज हो गया है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, कुछ अच्छा आपके साथ हो सकता है। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम या फीवर भी आपको हल्का सा हो सकता है। सर्वाष्टक की बात करें तो आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। आज आपसे मैं सॉरी आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है।
यदि कहीं इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे थे, स्पेशली प्रॉपर्टी में, तो थोड़ा सा रुक जाइएगा, क्योंकि शायद वो डिसीजन आपके लिए थोड़ा सा अभी इमेच्योर हो। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी का ध्यान करते हुए उनकी आरती गानी है, अपनी पूजा के समय या उसके बाद विष्णु जी की आरती करनी है और विष्णु जी को खीर का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, शुभ कलर है आपका वॉयलेट, भाग्य प्रतिशत है 75%। आप चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। दिन अच्छा है, क्रिएटिव एनर्जी बहुत अच्छी रहेगी, क्रिएटिव फील्ड में कुछ करते हैं बहुत अच्छा दिन है। वैसे भी क्रिएटिविटी का आप भरपूर आज अपने लाइफ में फ़ायदा उठा सकते हैं, कुछ ना कुछ अच्छा आज हो सकता है। फैमिली का सपोर्ट भी आपको मिल सकता है। किसी चीज़ पर फैमिली का सपोर्ट नहीं मिल रहा था तो वो चीज़ आज आपकी सॉल्व हो सकती है, लेकिन एक्शन ओरिएंटेड रहिएगा, सोचिएगा ज़्यादा मत। कुछ भी लगता है कि करना है तो वो आज कर लीजिएगा। कुछ ना कुछ मनोकामना आपकी पूरी हो सकती है, इच्छा पूर्ति के योग हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छा दिन दिख रहा है, लेकिन फिर भी छोटी छोटी चीज़ों में यदि खुशियाँ ढूंढेंगे तो दिन आपका और अच्छा हो जाएगा। कभी कभी हम बहुत बड़ी खुशियाँ ढूंढते रह जाते हैं और छोटी छोटी खुशियों पर हमारा ध्यान जाता ही नहीं है। सपने देखिए, सपने देखने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन थोड़े प्रैक्टिकल सपने देखना शुरू करेंगे तो अच्छा रहेगा। चीज़ों को समय के साथ आज बढ़ने दें, जल्दबाजी में कुछ मत कीजिएगा। <clears throat> थोड़ा धार्मिक स्वभाव आज आपका रह सकता है, धर्म के प्रति आस्था रुचि थोड़ी आज बढ़ती हुई दिख रही है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन है, स्पेशली यदि आप एजुकेशन से संबंधित या फिर एनालिसिस से संबंधित या किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करें तो दिन ठीक ठाक है। यदि आप एंटरटेनमेंट बेस्ड कुछ बिजनेस करते हैं, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ बिजनेस करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं। आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि एक दूसरे को अभी भी समझ नहीं पाए हैं ढंग से, भले ही आपका रिलेशनशिप पुराना भी हो गया हो तब भी रिसेंटली एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं और इस चीज़ पर जल्दी से आपको काम करना चाहिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आज थोड़ी सी आप में एक्साइटमेंट ज़्यादा रह सकती है, इंटेंसिटी ज़्यादा रह सकती है। यदि आपके लाइफ पार्टनर की एनर्जीज मैच नहीं करती तो थोड़ा धैर्य रखिएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज दिन ठीक ठाक सा है, थोड़ी यात्रा ज़्यादा करनी पड़ सकती है जिसके कारण स्टडी थोड़ी आपकी डिस्टर्ब हो सकती है। सेहत की बात करें तो लोअर बैक में थोड़ा दर्द रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है, तो ना केवल स्टूडेंट्स, जनरली सभी को, वृश्चिक राशि के जातकों को आज थोड़ी यात्रा करनी पड़ सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी का ध्यान करते हुए विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है और विष्णु जी को मिश्री या फिर बताशों का भोग लगाना है। साथ ही में आपको विष्णु जी को तीन घी के दिए अर्पण करने हैं। शुभ अंक है आपका नाइन, शुभ कलर है आपका वॉयलेट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। दिन अच्छा है, सक्सेस मिलेगी, रिकग्निशन मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा। यदि सेल्फ एस्टीम में कोई प्रॉब्लम आ गई थी, सेल्फ एस्टीम कम हो गई थी, तो वो भी आज आपको उसमें भी बढ़ोतरी होती हुई दिख रही है। कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। ऐसा लग रहा है कि कई चीज़ों के डिटेल्स में नहीं जा पाते हैं, उसके कारण कुछ गलत निर्णय ले ले लेते हैं। तो हर चीज़ के डिटेल्स में जाना शुरू कर दीजिए। कुछ काम जो अटक रहे थे वो आज आपके पूरे ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग मत रहिएगा। पिछले कुछ दिनों से बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं हर चीज़ को, ये आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। साथ ही में कोई आपका अपना आपको धोखा दे रहा है या धोखा देने की चेष्टा रख रहा है तो थोड़े अपने सेंसेस खुले रखेंगे आज, तो हो सकता है उसका चेहरा आपके सामने आ जाए या उस सच्चाई से आपका सामना हो जाए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं यहाँ पे भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। काफ़ी सिक्योर फील करेंगे अपने जॉब में आज और कॉन्फिडेंस का लेवल बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करें तो क्रिएटिव फील्ड का आपका कोई काम है, क्रिएटिव फील्ड का बिजनेस है तो दिन अच्छा रहेगा। यदि आप सोशल मीडिया से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो दिन बहुत अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज का दिन पॉजिटिव है। अपने पार्टनर की तरफ एक ग्रेटिट्यूड का भाव रखिएगा। देखिए ऊंच नीच चलती रहती है, लेकिन यदि वे आपके पार्टनर हैं, बहुत समय से पार्टनर हैं, तो कुछ ना कुछ तो उनमें अच्छा होगा जो आप उनको पसंद करते हैं, तो इसीलिए थोड़ा उनको कॉम्प्लीमेंट कर देंगे आज, तो आज का दिन रिलेशनशिप के लिए अच्छा जाएगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो बैलेंस्ड दिन दिख रहा है, अच्छा दिन है, सब कुछ ठीक लग रहा है आज, कुछ नकारात्मक नहीं दिख रहा। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा परेशानी वाला दिन है, थोड़ा परेशान आप हर चीज़ को लेकर रहेंगे। आपका माइंड आपका कई जगहों पे साथ नहीं देगा, करना कुछ चाहेंगे हो कुछ और जाएगा, थोड़ा नकारात्मक दिन है। सेहत की बात करें तो गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दूसरा स्थान अत्यंत बली है। यदि पैसा कहीं पे इन्वेस्ट रेगुलरली कर रहे हैं और उससे रिटर्न्स नहीं आ रहे हैं तो आपको अब थोड़ा उसके बारे में सोचना पड़ेगा कि उसमें क्या चेंज करना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी के नरसिंह अवतार का ध्यान करना है और उनका ध्यान करते हुए उनको तीन सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं और ओम विष्णवे नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका आठ, शुभ कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। इमोशंस का बहाव ज़्यादा रहेगा, इमोशनल होकर आज कोई भी निर्णय नहीं लेने, वरना वो निर्णय दूरगामी नकारात्मक प्रभाव देंगे। तो अपने इमोशंस को अपने निर्णयों पर, अपने जीवन पर ज़्यादा हावी मत होने दें। कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं तो पूरी विश्वास के साथ कीजिएगा। यदि पूरा विश्वास अभी नहीं है तो उस चीज़ की शुरुआत आपको आज नहीं करनी। फैमिली का सपोर्ट आज ज़रूर मिलेगा, लेकिन अपने ऊपर विश्वास किसी किसी जगह पर एकदम कम हो जाएगा। कहीं कहीं पे अपने आप को अकेला भी महसूस करेंगे। आ, मैं ये नहीं कह रहा कि सच में कुछ ऐसा है, लेकिन कभी-कभी ऐसी भावना आ जाती है कि हमारा कोई नहीं है, हमारा कोई साथ नहीं देता, वैसी ही कुछ फीलिंग आज आपको आएगी। तो जैसा मैंने शुरू में ही कहा कि इमोशंस थोड़े अप एंड डाउन आज ज़्यादा रहेंगे। अपनी लाइफ को किसी से कंपेयर मत करना शुरू कर दीजिएगा आज, वरना प्रॉब्लम होगी। दिन का अंतिम भाग भी कुछ ऐसा ही दिख रहा है, थोड़ा इमोशनली लो, थोड़ा इमोशनली डिप्रेस्ड फील कर सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि आ, लोग आपको ढंग से समझ नहीं पाते, आपकी बातों को, आपके विचारों को, आपके भावों को। ये चीज़ थोड़ी आज आपको और परेशान करेगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, अपने स्किल कहीं पे भी दिखाने का यदि आज मौका मिलता है तो उससे पीछे मत हटिएगा, क्योंकि उसके कारण एक रिकग्निशन आपको आने वाले दिनों में प्राप्त हो सकती है। बिजनेस की बात करें तो पुरानी चीज़ों में मत खोइए रहेगा, वरना प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा हो सकती है। जो हो गया वो हो गया, उसका कुछ नहीं कर सकते। यदि कोई लॉस हुआ था तो अब उसको भूलने का प्रयास करें। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, जो आप कंट्रोल कर सकते हैं सिर्फ उसी पे प्रयास कीजिएगा, उसी पे कुछ, उसी को कुछ ठीक करने की कोशिश कीजिएगा। जो चीज़ आप कंट्रोल नहीं कर सकते, जैसे कि आपके पार्टनर का एटीट्यूड, उनका मूड, यदि उनका मूड ख़राब हो जाता है किसी चीज़ को लेकर तो उसका ज़िम्मेदार अपने आप को मानना बंद करें। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन अच्छा है, पूर्णता का भाव रहेगा, फिजिकल कंपैटिबिलिटी, मेंटल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स से मैं यही कहूँगा कि जल्दबाजी में आज कुछ नहीं करना, चीज़ों को समय के साथ आगे बढ़ने दें। सेहत के हिसाब से नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करें तो प्रथम स्थान अत्यंत बली रहेगा आपका, तो थोड़ा इमोशन तो ज़्यादा रहेंगे ही, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि आ, कुछ लोगों से जानबूझकर या आ, बिना किसी बात के आपके वाद विवाद भी हो सकते हैं। उस चीज़ से भी थोड़ा आज आपको बचना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी के 108 नाम को एक बार सुनना है और विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका 6, शुभ कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है 65%। आप चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। दिन बहुत अच्छा है क्योंकि आज कुछ आप अचीव कर सकते हैं, अचीवमेंट्स का दिन है आज। अच्छा माहौल रहेगा, काफ़ी कॉम्पिटिटिव भी रहेंगे।
ये जो कॉम्पिटिटिवनेस आपकी रहेगी आज, वो आपको बहुत जगहों पर सफलता भी प्राप्त करा सकती है। कॉन्फिडेंट रहेंगे, पैशनेट रहेंगे, लाइफ को आगे बढ़ाने का पूरा प्रयास करेंगे, काफ़ी एडवेंचरस भी रहेंगे, कुछ नया करने की कोशिश भी करेंगे। दिन बहुत अच्छा दिख रहा है आपका, कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, लेकिन क्योंकि इतना अच्छा दिन है तो कभी-कभी उत्साह भी बढ़ जाता है, इसलिए चीज़ों को समय के साथ ही आगे बढ़ने दीजिएगा, धैर्य रखिएगा, जल्दबाजी किसी भी चीज़ में मत दिखाइएगा, वरना जो इतना अच्छा दिन दिख रहा है उसका आप लाभ नहीं प्राप्त कर पाएंगे। थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा दिन के अंतिम भाग में, उसके कारण पर्सनल रिलेशंस में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है, तो गुस्से को कंट्रोल करके रखिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, ऐसा लग रहा है कि आगे बढ़ने के लिए आपको इंस्पिरेशन की ज़रूरत है। आ, कहीं पे स्टैग्नेशन आ गई है करियर में, तो थोड़ा यदि आपको आगे बढ़ना है तो कहीं से इंस्पिरेशन आपको ढूंढनी पड़ेगी। बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे थोड़ी कन्फ्यूजन रहेगी। दिन बुरा नहीं है, लेकिन कुछ निर्णय लेना है आपको या फिर कुछ इन्वेस्ट करना है, कहीं पे खर्चा करना है, तो या कोई ऑर्डर साइन करना है, कोई ऑर्डर लेना है, इन सब चीज़ों को लेकर बहुत प्रॉब्लम रहेगी। मतलब कि डिसीजन मेकिंग एबिलिटी आज आपकी थोड़ी सी कम रहेगी बिजनेस में। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, थोड़ा हंसी मजाक इंक्लूड करेंगे अपने दोनों के बीच में तो आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ सीरियस ही हो, हमेशा ही सीरियस हो, थोड़ा सा हंसी मजाक आज इंक्लूड करने की कोशिश कीजिएगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो एक अट्रैक्शन बना रहेगा आप दोनों के बीच में एक दूसरे के प्रति, जो कि आपके वैवाहिक जीवन को और अच्छा करेगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा अपनी इंट्यूशन पर ध्यान देना सीखिए, अपनी इंस्टिंक्ट्स पर ध्यान देना सीखिए। सेहत की बात करूँ तो हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा खर्चा तो होगा आज, लेकिन गैर ज़रूरती चीज़ों पर खर्चा नहीं होगा। आपके लिए उपाय यह है कि विष्णु जी को किन्हीं भी पीले फूल का आपको उनको पीले फूल अर्पण करने हैं, एक घी का दिया उनको अर्पण करना है, साथ में आपको विष्णु जी के कोई भी 108 नाम सुनने हैं और उन पर मेडिटेशन करना है। शुभ अंक है आपका तीन, शुभ कलर है आपका केसरी यानी कि सेफ्रॉन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। दिन अच्छा है, एक एंथुजियाज्म रहेगा आपके अंदर, काफ़ी उत्साहित रहेंगे। हो सकता है कुछ अच्छा हो रहा हो या आज अच्छा हो, जो आपको काफ़ी मोटिवेटेड करेगा, काफ़ी उत्साहित करेगा। क्रिएटिव एनर्जी बहुत अच्छी रहेगी, अपनी क्रिएटिविटी का बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे। आज का दिन एनालिसिस का है, थोड़ी देर ज़रूर निकालिएगा और देखिएगा कि आने वाले सात आठ दिन, दो हफ्ते लाइफ को किस डायरेक्शन में लेके जाना है, उससे कुछ अच्छे आइडियाज़ आपको आ सकते हैं। यदि किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज्ड हैं तो किसी बड़े से, किसी मैच्योर व्यक्ति से, या जिसको भी उस चीज़ से रिलेटेड, उन चीज़ों से रिलेटेड नॉलेज है, उनसे बातचीत कर सकते हैं। कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी लाइफ में, कुछ नकारात्मकता चल रही थी, तो उससे आज बहुत हद तक उबर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन शायद फिज़िकली थोड़े एग्जॉस्टेड फील करें, हो सकता है कई चीज़ों में बहुत एफर्ट्स डाल रहे हों और उसके कारण थोड़ा थका हुआ आज महसूस कर सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो थोड़ा रेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा। एक बैलेंस चाहिए इस समय आपके लाइफ को। ऐसा लग रहा है कि अच्छा समय आ भी गया हो तो उसको ढंग से यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि आपकी किसी भी चीज़ में इस समय बैलेंस नहीं है। तो एक बैलेंस लाने की कोशिश कीजिए अपनी लाइफ में। काम कब करना है, रेस्ट कब करना है, खाना कब खाना है, ये सब चीज़ें अव्यवस्थित इस समय दिख रही हैं। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन ठीक ठाक सा है, ज़्यादा मत सोचिएगा। एजुकेशन संबंधित कुछ काम करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से कम बोलिएगा, आज के दिन आपको ज़्यादा नहीं बोलना वरना प्रॉब्लम बढ़ सकती है। लव लाइफ की बात करें तो आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ी कमिटमेंट आपको और बढ़ानी पड़ेगी अपने पार्टनर के प्रति, अपने रिलेशनशिप के प्रति, क्योंकि कई जगह पर आप थोड़ा कोने से निकलने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये चीज़ मेरे ऊपर ना जाए, ये काम ना करना पड़ जाए, आज बाहर ना जाना पड़ जाए पार्टनर के साथ। ये चीज़ें छोटी लगती हैं लेकिन इनका एक नेगेटिव इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म पड़ सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा पर्सपेक्टिव चेंज करना पड़ेगा। बहुत नकारात्मक चीज़ें सोच रहे हैं अपने लाइफ पार्टनर के बारे में, अपने शादी के बारे में, इसमें थोड़ा आपको आज बदलाव लाना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, जो काम अटक रहे थे आज पूरे हो सकते हैं। सेहत के हिसाब से लोअर बैक में दर्द रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है। इच्छा पूर्ति का दिन है, कुछ ना कुछ मनोकामना इच्छा आपकी आज पूरी हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको मंदिर जाके केले के पेड़ की पूजा करनी है। यदि मंदिर नहीं जा सकते तो घर में रह के ही विष्णु जी का ध्यान कीजिए और या तो विष्णु सहस्त्र नाम एक बार सुनिए, या फिर उतना टाइम नहीं है क्योंकि आधे घंटे का होता है, तो विष्णु जी के कोई भी 108 नाम एक बार सुनिए, यही आपके लिए अच्छा उपाय रहेगा। शुभ अंक है आपका 9, शुभ कलर है आपका केसरी, भाग्य प्रतिशत है 75%। तो ये था 21 अप्रैल 2022 का आज का राशिफल या दैनिक राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।